हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं नेहा राजवंशी क्लास ट्वेल्थ की आज के हमारे इस इंग्लिश क्लास में आप सबका स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, हम Vistas बुक का चैप्टर फिफ्थ पढ़ रहे थे जिसका नाम है Should Wizard Hit Mommy. तो बच्चों, लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कि जो एक छोटी सी चार साल की बच्ची है जिसे उसके फादर जैक स्टोरी सुनाया करते थे, बेड टाइम स्टोरीज। जब उसे नैप लेनी होती थी तो उसके फादर उसे स्टोरी सुनाया करते थे और वो स्टोरी वो अपने मन से सुनाया करते थे। तो डेली जो बेसिक स्टोरी थी वो सेम हुआ करती थी, सिर्फ उसमें जो क्रिएचर है वो चेंज हो जाता था, उसकी प्रॉब्लम चेंज हो जाती थी, अदरवाइज स्टोरी सेम हुआ करती थी। और जो छोटी सी बच्ची है जो वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होती थी, बहुत इंटरेस्ट के साथ वो स्टोरी सुना करती थी। और इस बार जैक जो स्टोरी सुना रहे हैं वो स्टोरी थी रॉजर स्कंक की। और उसकी प्रॉब्लम क्या थी कि उसमें से बहुत ज़्यादा ऑफुल स्मेल आया करती थी, इसीलिए कोई भी उसके साथ खेला नहीं करता था, उसके आते ही सब भाग जाया करते थे। तो बच्चों, लास्ट में हमने पढ़ा था कि ये सुन के जो को अच्छा नहीं लगता वो भी थोड़ी सी अपसेट हो जाती है, वो भी दुखी हो जाती है। तो बच्चों, आगे स्टोरी में क्या होता है हम जानेंगे, चलिए कंटिन्यू करते हैं। Sitting on the bed beside her, Jack felt the covers tug as her leg switched tensely. तो बच्चों, जो छोटी सी बच्ची है जो वो सोने के लिए बेड पर लेटी हुई है और जो उसके फादर हैं जैक, जो उसे स्टोरी सुना रहे हैं, वो उसी बेड पर उसके पास बैठे हुए हैं। तो वो क्या फील करते हैं कि जो जो है उसने जो कवर ओढ़ा हुआ है वो कवर थोड़ा सा टग होता है, थोड़ा सा खींचता है। और ऐसा क्यों? क्योंकि जो उस कवर के अंदर अपने पैरों को स्विच करती है, अपने पैरों की पोजीशन वो चेंज करती है। कैसे? टेंसली यानी थोड़ी सी चिंता के साथ, यानी कि जो को अच्छा नहीं लग रहा है कि रोजर स्कंक इतना दुखी है, वो इतना रो रहा है, तो उसे भी टेंशन हो रही है, वो भी थोड़ी सी दुखी हो जाती है और वो बार बार अपने पैरों की पोजीशन चेंज करती है। He was pleased with this moment. तो जो के इस रिएक्शन को देख के जैक को अच्छा लग रहा था, वो हैप्पी थे। He was telling her something true. और ऐसा क्यों, जैक को अच्छा क्यों लग रहा था? क्योंकि वो जो को कुछ ऐसा बता रहे थे जो कि ट्रू था, जो कि सच्चाई थी। तो बच्चों, ये हमारी सोसाइटी की एक हार्श रियलिटी है कि अगर हमारे साथ कुछ प्रॉब्लम है, अगर हम सबके सबके जैसे नहीं हैं, तो सोसाइटी हमें अच्छे से एक्सेप्ट नहीं करती, सोसाइटी के लोग हमारे साथ अच्छे से मिक्सअप नहीं होते। तो ये एक हार्श रियलिटी है जिसके बारे में जैक जो को बता रहे थे। समथिंग she must know. तो ये एक ऐसी बात थी जो जैक चाहते थे कि जो को पता होनी चाहिए। And had no wish to hurry on. इसीलिए जो जैक को बिल्कुल भी जल्दी नहीं थी कि वो अपनी स्टोरी जल्दी ख़त्म करें, जल, जल्दी से वो स्टोरी आगे बढ़ाएं, ऐसी उनको बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं थी, बिल्कुल भी जल्दबाजी में वो नहीं थे। वो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करना चाहते थे, एक एक बात वो बहुत डिटेल में जो को समझाना चाहते थे।
But downstairs a chair scraped. लेकिन इसी समय क्या होता है, डाउन स्टेयर्स यानी नीचे, तो जो जो का रूम था वो ऊपर था, तो नीचे से आवाज़ आती है एक चेयर के स्क्रैप होने की। स्क्रैप कहते हैं बच्चों जब हम किसी फर्नीचर को खींचते हैं, धक्का देते हैं तो खिसकाने से जो आवाज़ आती है, तो नीचे से आवाज़ आती है कि कोई किसी चेयर को खिसका रहा है। And he realised he must get down to help Clare paint the living room wood work. तो जैसे ही चेयर की आवाज़ आती है तो जैक समझ जाते हैं कि नीचे क्या हो रहा है, जो उनकी वाइफ है क्लेयर वो पेंट कर रही है लिविंग रूम के फर्नीचर को। वुडवर्क कहते हैं जो वुडन का फर्नीचर है। तो इनकी प्लानिंग थी कि जो के सोने के बाद जैक और क्लेयर मिलके फर्नीचर पेंट करने वाले थे, तो इसीलिए जो को सुलाने के लिए जैक आए हुए थे, स्टोरी सुना रहे थे और नीचे क्लेयर अकेले ही पेंट कर रही थी। तो जैसे ही चेयर खिसकाने की आवाज़ आती है, जैक समझ जाते हैं कि क्लेयर ने पेंटिंग स्टार्ट करती है, वो फर्नीचर को पेंट कर रही है। तो जैक को लगता है कि उन्हें जल्दी से जो को सुलाना चाहिए, जल्दी से उन्हें नीचे जाना चाहिए ताकि वो नीचे जाके क्लेयर की हेल्प कर सके फर्नीचर को पेंट करने में। Well, he walked along very sadly and came to a very big tree. तो इसलिए जैक स्टोरी कंटिन्यू करते हैं ताकि जल्दी स्टोरी ख़त्म हो, जो जल्दी से सो जाए और वो नीचे जा पाएँ अपनी वाइफ की हेल्प करने के लिए। तो वो आगे स्टोरी कंटिन्यू करते हुए कहते हैं कि फिर वो जो रोजर स्कंक था वो बहुत दुखी होके जंगल में चलता जा रहा था और चलते चलते वो एक बहुत बड़ी ट्री के पास आ जाता है। And in the tip top of the tree was an enormous wise old owl. तो वो जो एक बड़ा सा पेड़ था उसके टिप टॉप पे, टिप टॉप कहते हैं सबसे ऊपर, तो उस पेड़ के सबसे ऊपर कौन बैठा हुआ था? एक आउल बैठा हुआ था जो कि बहुत ओल्ड था लेकिन बहुत ही वाइज था और बहुत एनॉर्मस था। एनॉर्मस कहते हैं बहुत बड़ा, ह्यूज। तो एक बहुत बड़ा ओल्ड आउल जो कि बहुत वाइज था वो वहाँ पेड़ पर सबसे ऊपर बैठा हुआ था। गुड। तो ये सुनते ही जो कहती है हाँ अब ठीक है, अब अच्छा हो रहा है, अब फाइनली रोजर स्कंक आउल के पास पहुँच गया है और अब आउल उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा। तो अब जो हैप्पी हो जाती है वो कहती है गुड, अब फाइनली वो पहुँच गया है आउल के पास। Mister Owl, Roger Skunk said, all the other little animals run away from me because I smell so bad. तो उस आउल को देख के रोजर स्कंक अपनी प्रॉब्लम शेयर करता है। वो कहता है कि मिस्टर आउल, जो बाकी दूसरे लिटिल एनिमल्स हैं वो मुझे देखते ही भाग जाते हैं, वो मेरे साथ नहीं खेलते क्योंकि मुझ में से बहुत बुरी स्मेल आती है। So you do, said the other owl said, very very bad. तो आउल कहता है कि हाँ, इस बात में कोई डाउट नहीं है, ये बात बिल्कुल सच है कि तुम में से बहुत बुरी स्मेल आती है, वेरी वेरी बैड, बहुत ज़्यादा बुरी स्मेल तुम में से आती है, ये बात बिल्कुल सच है।
What can I do, Roger Skunk said and he cried very hard. तो रोजर स्कंक कहता है कि हाँ, मुझ में से इतनी स्मेल आती है तो इसमें मेरी क्या प्रॉब्लम है, इसमें मेरी क्या गलती है, मैं क्या करूँ। ये कह के वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है। वो कहता है कि मैं क्या करूँ, मैं अपनी स्मेल कैसे हटाऊँ, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ। The wizard, the wizard, Joe shouted and sat right up and a little golden book spilled from the bed. तो ये सुनते ही जो अब एक्साइटेड हो जाती है और डेली जो स्टोरीज हुआ करती थी वो सेम हुआ करती थी। तो जो को पता है आगे स्टोरी में क्या होगा, उसे पता है कि आउल जो है वो रोजर स्कंक को विजर्ड के पास भेजने वाला है। तो वो बिल्कुल एक्साइटेड हो जाती है और अपने एक्साइटमेंट में वो फटाफट अचानक से बैठ जाती है और चिल्ला के कहती है विजर्ड, विजर्ड। और जैसे वो अचानक से बैठती है तभी क्या होता है, उस बेड के ऊपर एक छोटी सी गोल्डन बुक रखी हुई थी, वो बुक क्या होती है, स्पिल यानी नीचे गिर जाती है। तो जो अचानक से एक्साइटेड हो जाती है वो बैठ जाती है और उसके बैठने से एक बुक रखी हुई थी वो नीचे गिर जाती है। Now Joe, Daddy is telling the story, do you want to tell Daddy the story? तो जैक को अच्छा नहीं लगता है कि जो बीच बीच में बोले जा रही है, उनको अच्छा नहीं लग रहा था कि जो इस तरह बोल रही है, इस तरह से वापस वो बैठ गई है जबकि वो उसको सुलाना चाहते थे। तो जैक कह रहे हैं कि जो डैडी तुम्हें स्टोरी सुना रहे हैं ना, तुम बीच में क्यों बोल रही हो, क्या तुम चाहती हो कि तुम डैडी को स्टोरी सुनाओ? नो you मी। तो जो कहती है कि नहीं, मुझे नहीं सुनानी, बल्कि आप मुझे स्टोरी सुनाओ। Then lie down and be sleepy. तो जैक कहते हैं कि अगर मुझे सुनानी है तो मैं सुना रहा हूँ और तुम लेट जाओ और जल्दी से सो जाओ। Her head relapsed onto the pillow and she said. तो अचानक से जो जो है वो वापस से लेट जाती है और उसका सिर वापस से पिलो में रिलैप्स होता है, वापस जाना, तो फिर से वो पिलो पे लेट जाती है, फिर से उसका सिर पिलो पे चला जाता है और फिर लेटने के बाद वो कहती है आउट ऑफ योर हेड। वो कहती है आप ही अपने मन से स्टोरी आगे सुनाओ, आगे क्या हो रहा है स्टोरी में वो आप ही बताओ। Well, the owl thought and thought, at last he said. तो जैक कंटिन्यू करते हैं, वो कह रहे हैं कि फिर आउल सोचता है वो क्या करे क्या करे और फाइनली बहुत सोचने के बाद आउल कहता है Why don't you go see the wizard? तो वो स्टोरी सुना रहे हैं, वो कह रहे हैं कि आउल बहुत सोचता है और बाद में वो रोजर स्कंक से कहता है कि तुम अपनी प्रॉब्लम को लेके विजर्ड के पास क्यों नहीं जाते, विजर्ड तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। डैडी, तो ये सुनते ही जो वापस बीच में बोल पड़ती है, फिर उसके पास कोई क्वेश्चन है पूछने के लिए, तो वो कह रही है डैडी व्हाट? तो जैक कह रहे हैं क्या, आर मैजिक स्पेल्स रियल? तो बच्चों जो के मन में एक और क्वेश्चन है, वो कह रही है अपने डैडी से पूछ रही है कि क्या जो जादू होते हैं क्या वो रियल होते हैं, क्या सच में जादू होता है?
This was a new phase, just this last month a reality phase. तो उसका क्वेश्चन सुनते ही अब जैक सोच रहे हैं कि जो की लाइफ में ये एक नया फेज आया है। फेज कहते हैं बच्चों पीरियड या टाइम, यानी कि जैसे जैसे हम बड़े होते हैं तो हमारी लाइफ में अलग-अलग फेज आते हैं, अलग-अलग टाइम आता है जब हम अलग तरह से रिएक्ट करते हैं। हमारे बोलने का तरीका, सोचने का तरीका जो है वो चेंज होता रहता है टाइम से। तो जैक को लग रहा है कि उनकी बेटी अब एक ऐसी एज में आ गई है जहाँ एक नया फेज चल रहा है और इस फेज का क्या नाम है, रियलिटी फेज। यानी कि वो हर चीज़ को चेक करना चाहती है कि क्या ये चीज़ सच है, क्या सच में ऐसा होता है। यानी कि जब भी कोई नई बात सुनती है तो उसको वो चेक करना चाहती है कि क्या ये बात रियल है, क्या ये बात सच है। तो इसीलिए जैक को लग रहा है कि ये नया फेज आया है जो की लाइफ में और इसका उन्होंने नाम दिया है reality phase. When he told her spiders eat bugs, तो उन्हें याद आता है कि उन्होंने इसी महीने एक दिन इसको बताया था जो को कि जो स्पाइडर्स होते हैं वो बग्स खाते हैं। बग्स बच्चों आप यहाँ देख सकते हैं, जो छोटे-छोटे इंसेक्ट होते हैं, छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, उन्हें हम कहते हैं बग्स। तो एक दिन जैक ने जो को बताया था कि जो स्पाइडर्स होते हैं वो बग्स खाते हैं। She turn to her mother and asked, तो जो ने इस बात पे विश्वास नहीं किया बल्कि इसकी रियलिटी चेक करने के लिए वो अपनी मदर के पास गई और उसने अपनी मदर से पूछा, डू दे रियली, उसने अपनी मदर से पूछा कि क्या सच में ऐसा होता है, क्या सच में स्पाइडर्स बग्स खाते हैं। And when Claire told her God was in the sky and all around them, she turn to her father and insisted. और ऐसे ही एक और इंसिडेंट जैक को याद आता है। उन्हें याद आता है कि एक दिन क्लेयर ने, उसकी मदर ने उसको बताया था कि जो गॉड हैं वो स्काई में रहते हैं और हमारे चारों तरफ हर एक चीज़ में गॉड है। तो ये सुन के भी जो, जो है वो विश्वास नहीं करती और वो अपने फादर के पास आती है रियलिटी चेक करने के लिए। यानी कि जो बात फादर बताते हैं उसका रियलिटी चेक वो करती है मदर से, और जो बात उसकी मदर बताती हैं उसका रियलिटी चेक करने के लिए वो अपने फादर के पास आती है। तो उसने अपने फादर के पास आके बहुत जोर दे के अपने फादर से क्या पूछा, with a sly and yet eager smile. और कैसे एक स्माइल के साथ, कैसे स्लाई कहते हैं बहुत चालाकी से मुस्कुराते हुए उसने अपने फादर से पूछा, इज ही रियली, क्या सच में गॉड हमारे चारों तरफ रहते हैं, स्काई में रहते हैं, क्या ये सच है? <clears throat> They are real in stories, Jack answered curtly. तो जैक को रियलाइज होता है कि हाँ ये एक नया फेज चल रहा है जो हर एक चीज़ को चेक करती है, जानना चाहती है क्या वो सच में होता है। इसीलिए उसने क्वेश्चन किया था कि जो मैजिक होते हैं क्या वो रियल होते हैं। तो जैक ने आंसर दिया कैसे, कर्टली। कर्टली कहते हैं बेरुखी से, बिना इंटरेस्ट लिए। तो इंटरेस्ट के साथ क्यों नहीं दिया, क्योंकि जैक को अच्छा नहीं लग रहा है कि जो बार बार बीच में बोले जा रही है, बार बार इंटरप्ट कर रही है। तो बिल्कुल वो बेरुखी से आंसर देते हैं कि जो मैजिक्स हैं वो रियल होते हैं लेकिन सिर्फ स्टोरीज में।
She had made him miss a beat in the narrative. तो जैक को अच्छा नहीं लग रहा था बार बार जो का बोलना, क्योंकि जो जब भी बोलती थी तो जैक जो थे वो अपनी नरेटिव में बीट मिस कर देते थे। नरेटिव होता है कहानी सुनाना, तो उनका जो फ्लो है कहानी सुनाने का वो फ्लो टूट जाता था, उनकी फ्लुएंसी टूट जाती थी, वो बीट मिस कर देते थे। इसलिए उन्हें अच्छा नहीं लग रहा था कि जो बार बार बीच में बोल रही है, कुछ कुछ पूछ रही है, ये जैक को अच्छा नहीं लग रहा था। The owl said, Go through the dark woods, under the apple trees, into the swamp, over the creek. तो आगे जैक स्टोरी कंटिन्यू कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि आउल ने उस रोजर स्कंक को कहा कि तुम इस डार्क वुड्स, इस घने जंगलों में से जाओ, जो बड़े-बड़े एप्पल ट्रीज आएँगे उनको पार करो, उनके नीचे से जाओ, तुम्हें रास्ते में स्वैम्प मिलेगा। स्वैम्प कहते हैं बच्चों दलदल, तो तुम्हें रास्ते में दलदल मिलेगा, तुम उसको भी पार करो। ओवर द क्रीक, तुम्हें क्रीक मिलेगी, तुम क्रिक को भी पार करो। क्रिक कहते हैं बच्चों इस तरह की नदी आप देख सकते हैं जो जंगल में बहती है, छोटी सी होती है, तो इस तरह की छोटी सी तुम्हें नदी मिलेगी, तुम उसे भी पार करके आगे से आगे तुम बढ़ते जाओ। What's a creek? तो अब जो जो है वो फिर से क्वेश्चन करती है, वो अपने फादर से पूछती है, फादर क्रिक क्या होता है? अ लिटिल रिवर। तो जैक कहते हैं छोटी सी नदी। Over the creek and there will be the wizard's house. आगे वो स्टोरी कंटिन्यू करते हैं। वो कह रहे हैं कि आउल ने इस तरह से रोजर स्कंक को गाइड किया कि तुम्हें कहाँ जाना है, जब तुम क्रिक को भी पार कर लोगे तब तुम फाइनली पहुँच जाओगे विजर्ड के घर पे। And that's the way Roger Skunk went. और रोजर स्कंक ने इसी बात को फॉलो किया, जो रास्ता आउल ने बताया था उसी रास्ते को फॉलो करते हुए रोजर स्कंक चलता रहा। And pretty soon he came to a little white house. और चलते चलते जल्दी ही वो एक छोटे से वाइट कलर के घर के सामने पहुँच गया था। तो वो घर किसका था? विजर्ड का घर था। आउल ने जैसे जैसे बताया रोजर स्कंक ने उसी रास्ते को फॉलो किया और फाइनली वो विजर्ड के घर के आगे पहुँच जाता है। And he rapped on the door. तो जब वो गेट के आगे पहुँच गया, घर के आगे पहुँच गया, तो घर के गेट को वो रैप करता है, खटखटाता है। Jack rapped on the windowsill and under the covers Joe's tall figure clenched in an infantile thrill. तो जब जैक ने बताया कि उसने गेट को नॉक किया, गेट को खटखटाया, तो अपनी स्टोरी को और ज़्यादा रियलिस्टिक बनाने के लिए जैक क्या करता है, उस रूम में जहाँ वो बैठा हुआ है, जो बेड पर लेटी हुई है, वहाँ जो पास में विंडो थी, विंडो सिल जो होती है, जो विंडो का फ्रेम था, जैक उस विंडो फ्रेम को भी वैसे ही खटखट करता है, वैसे ही वो विंडो फ्रेम को नॉक करता है, ये बताने के लिए कि रोजर स्कंक ने गेट को कैसे नॉक किया था। तो वो रियलिस्टिक इफेक्ट लाने के लिए जैक भी वहाँ बैठ के विंडो सिल को नॉक करता है। और जब उसने नॉक किया, वो क्या फील करता है कि जो कवर जो ने ओढ़ा हुआ है उसके अंदर जो उसका टॉल फिगर है, जो उसकी टॉल फिजिक है, वो क्या हो गई, अचानक से क्लेंच हो गई। क्लेंच कहते हैं सिकुड़ना।
तो जो जो है वो अचानक से सिकुड़ गई, उसने अपनी फिगर को बिल्कुल पास में सिकोड़ के वो बैठ गई और बिल्कुल थ्रिल, रोमांच के साथ। कैसा रोमांच? इन्फेंटाइल यानी बच्चों की तरह। तो यानी कि जो अब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है स्टोरी में कि फाइनली रोजर स्कंक विजर्ड के घर पहुंच गया है, अब फाइनली उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो फिर से वो एक्साइटेड हो गई है और बिल्कुल एक्साइटमेंट के साथ वो बैठ गई है कवर के अंदर। And then a tiny little old man came out with a long white beard and a pointed blue hat and said. तो जब रॉजर स्कंक ने गेट पे नॉक किया तो फाइनली गेट खुलता है और अंदर से कौन आता है? एक छोटा सा ओल्ड मैन आता है जिसने क्या पहना हुआ था, जिसकी लंबी सी वाइट कलर की बियर्ड थी और उसने पॉइंटेड ब्लू हैट पहनी हुई थी। तो बच्चों हमने देखा है पहले पिक्चर में विजर्ड कैसे होते हैं, इस तरह की पॉइंटेड हैट वो पहनते हैं, इस तरह की हैट होती है उनकी और वो बिल्कुल लंबी सी उनकी वाइट कलर की बियर्ड होती है। तो इस तरह वो विजर्ड जो था वो बाहर आता है और वो कहता है, ए what is witcher want, you smell awful. तो बाहर आते वो आते ही वो कहता है, कौन है, तुम्हें क्या चाहिए, तुम में से बहुत भयानक स्मेल आ रही है, तुम कौन हो, तुम्हें क्या चाहिए। The wizard's voice was one of Jack's own favorite effects. He did it by scrunching up his face and somehow winning through his eyes, which fell for the interval rheumy. तो जैक जो था उसने विजर्ड की आवाज़ निकाली, विजर्ड की मिमिक्री करते हुए उसने बोला, और जो विजर्ड की आवाज़ थी वो जैक का फेवरेट इफेक्ट था। जैक को विजर्ड की आवाज़ निकालना बहुत पसंद था, बहुत अच्छा उसे लगता था। और वो विजर्ड की आवाज़ कैसे निकाला करता था, वो अपने फेस को स्क्रंचिंग अप कर लेता था। स्क्रंच अप कहते हैं बिल्कुल टाइटली, तो वो अपने फेस को टाइट करके ऊपर कर लिया करता था और अपनी आईज को विनिंग यानी बिल्कुल ब्रॉड कर लिया करता था। इस तरह से वो विजर्ड की आवाज़ निकाला करता था। और जब वो अपनी आईज को ब्रॉड कर लेता था तो उसकी आईज कैसी हो जाती थी, र्यूमी कहते हैं वेट, गीला। तो उसकी आईज जो थी वो इंटरवल यानी बीच बीच में थोड़ी सी गीली हो जाया करती थी। तो विजर्ड की आवाज़ निकालना जैक को बहुत पसंद था, बहुत अच्छे से वो आवाज़ निकाला करता था, पूरे एक्सप्रेशन के साथ, अपना फेस भी वैसे बना लिया करता था, अपनी आईज को ब्रॉड कर लिया करता था, अपने चीक्स को ऊपर की तरफ कर लिया करता था और फिर वो विजर्ड की आवाज़ निकाला करता था। और ये उसका फेवरेट काम था, विजर्ड की आवाज़ निकालना। He felt being an old man suited him, और उसे लगता था कि जब वो ओल्ड मैन की आवाज़ निकालता है तो ये उसे सूट करता है, वो बहुत अच्छे से ओल्ड मैन की मिमिक्री कर सकता है, ऐसा उसे लगता था। I know it, Roger Skunk said. तो जब वो विजर्ड ने कहा कि तुम में से बहुत बुरी स्मेल आ रही है, तुम कौन हो, तो रोजर स्कंक ने कहा मुझे पता है मुझ में से बुरी स्मेल आती है। And all the little animals run away from me. तो उसने विजर्ड को बताया कि इसीलिए जो बाकी एनिमल्स हैं वो मुझसे दूर भाग जाते हैं, मेरे पास नहीं आते।
The enormous wise owl said you could help me. आगे उसने कहा कि जब मैं एनॉर्मस आउल के पास गया था, जो कि बहुत ही वाइज आउल है, उसने मुझे कहा कि तुम मेरी हेल्प कर सकते हो, उसने मुझे रास्ता बताया, इसीलिए मैं तुम्हारे घर तक आया हूँ। अब तुम मेरी हेल्प करो, मुझ में से जो स्मेल आती है इस स्मेल को तुम ही हटा सकते हो। Ah well maybe come on in. तो विजर्ड ने कहा कि अच्छा हाँ शायद मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, तुम अंदर आ जाओ। डोंट गेट टू क्लोज। लेकिन विजर्ड ने क्या कहा, तुम मेरे ज़्यादा पास मत आना। तो सच में से उसमें से इतनी ज़्यादा स्मेल आ रही थी, इतनी गंदी स्मेल आ रही थी कि विजर्ड ने कहा अंदर आ जाओ लेकिन मुझसे दूर रहना, मेरे ज़्यादा पास मत आना। Now inside Joe, there were all these magic things all jumbled together in a big dusty heap because the wizard did not have any cleaning lady. तो आगे जैक कह रहे हैं, वो जो से कह रहे हैं कि जो अंदर जो विजर्ड का घर था वो कैसा था, वहाँ पे जितनी भी सारी मैजिक चीज़ें थी वो जम्बल थी। जम्बल यानी इकट्ठा, तो उनको इकट्ठा करके रखा गया था एक ढेर के रूप में, और ढेर भी कैसा था, डस्टी यानी धूल से भरा हुआ एक ढेर में सारी मैजिक चीज़ें जो थी वो इकट्ठी करके रखी गई थी। और ऐसा क्यों था, क्योंकि विजर्ड के पास कोई क्लीनिंग लेडी नहीं थी जो कि घर को साफ कर सके, इसलिए विजर्ड का घर अंदर से बहुत गंदा था, डस्टी था और सारी चीज़ें जो थी वो अरेंज करके रखी नहीं गई थी, बल्कि एक ढेर बना के उनको इकट्ठा करके रख दिया गया था। वाई? तो फिर से क्वेश्चन आता है जो का, वो पूछती है क्यों। Why? Because he was a wizard and a very old man. तो जैक कह रहा है क्या मतलब क्यों, उसका घर गंदा था क्योंकि वो तो एक विजर्ड है और वो बहुत ओल्ड है, वो अपने घर को साफ नहीं कर सकता, इसीलिए उसका घर इतना गंदा था। Will he die? तो जो का एक और क्वेश्चन आ रहा है, वो कह रही है कि अगर विजर्ड इतना इतना ओल्ड हो चुका है तो क्या अब वो मर जाएगा? नो, विजर्ड्स डोंट डाई। तो जैक कह रहा है कि नहीं, विजर्ड्स मरते नहीं हैं। Well, he rummaged around and found an old stick called a magic wand and asked Roger Skunk what he wanted to smell like. आगे वो स्टोरी कंटिन्यू करते हैं और कहते हैं कि जो विजर्ड था वो सारी चीज़ों में रमेश कहते हैं कुछ ढूंढना, तो वो जो ढेर था सामान का उस ढेर में वो कुछ ढूंढता है और फाइनली उसे मिल जाता है जो वो ढूंढ रहा था, उसे फाइनली वो ओल्ड स्टिक मिल जाती है जिसे हम क्या कहते हैं, मैजिक वॉन्ड। तो बच्चों आप यहाँ देख सकते हैं मैजिक वॉन्ड। तो ये स्टिक जो होती है इसे यूज़ करते हैं जितनी भी फेरीज होती हैं, विजर्ड्स होते हैं, वो इसी मैजिक स्टिक, इसी मैजिक वॉन्ड का यूज़ करके अपना मैजिक स्पेल करते हैं। तो वो विजर्ड भी अपना मैजिक वॉन्ड ढूंढ रहा था, फाइनली उसे मिल जाता है और फिर वो रोजर स्कंक से पूछता है कि मैं तुम्हारी स्मेल चेंज तो कर दूंगा, लेकिन तुम क्या चाहते हो कि तुम में से फिर कौन सी स्मेल आए, तुम कौन सी स्मेल अपने में से लाना चाहते हो। Roger thought and thought and said roses. तो रोजर स्कंक बहुत सोचता है कि मैं कौन सी स्मेल लूँ, कौन सी स्मेल लूँ, और बहुत सोचने के बाद वो फाइनली कहता है कि मुझे रोजेस की स्मेल चाहिए।
Yes, good, Joe said smugly. तो ये सुनते ही जो कैसे कहती है, स्मगली यानी फाइनली वो सेटिस्फाइड थी कि रोजर स्कंक ने बिल्कुल सही डिसीजन लिया है। तो वो कहती है कि हाँ बिल्कुल सही, बहुत अच्छी बात है कि रोजर स्कंक ने रोजेस की स्मेल चुनी है। इतने टाइम से वो इतना परेशान था अपनी ऑफुल स्मेल की वजह से, अब जब वो स्मेल उसमें से हट रही है तो उसने बहुत अच्छी स्मेल चूज़ की है अपने लिए। रोजेस की स्मेल सच में बहुत अच्छी है। तो जो सेटिस्फाइड थी कि हाँ रोजर स्कंक ने सही डिसीजन लिया है, उसे रोजेस की स्मेल ही चूज करनी चाहिए। Jack fixed her with a trance-like gaze and chanted in the wizard's elderly irritable words. तो इरिटेबल वॉइस। तो जो जैक है वो क्या करता है, वो जो की तरफ फिक्स यानी वो जो की तरफ ही लगातार देखने लगता है। किस तरह, उस गेज की तरह जैसे कि हम ट्रेंस करते हैं, यानी कि वो बिना पलक झपकाए लगातार वो जो को देखता है और क्या करता है, जो विजर्ड की आवाज़ होती है उस आवाज़ में वो उन वर्ड्स को चैंट करता है, उन वर्ड्स को दोहराता है। यानी कि विजर्ड जिस तरह से अपना मैजिक स्पेल करते हैं उन्हीं वर्ड्स को जो जैक है वो रिपीट करता है, दोहराता है। Abracadabra, hocus poo, Roger Skunk, how do you do? Roses bosses pull on ear, Roger Skunk, you never fear, bingo. तो जो जैक है वो उसी तरह से एक्ट करता है जिस तरह से विजर्ड जो है अपने मैजिक वॉन्ड का यूज करके मैजिक स्पेल करते हैं। जैक बिल्कुल ऐसे ही बोलता है। वो कह रहा है कि विजर्ड ने अपना मैजिक वॉन्ड लिया और उसने अपना मैजिक स्पेल किया, क्या बोलते हुए, abracadabra hocus poo, Roger Skunk, how do you do? Roses bosses pull on ear, Roger Skunk, you never fear. और जैसे ही उसने बिंगो कहा, मैजिक स्पेल परफॉर्म हो जाता है, मैजिक हो जाता है। तो बच्चों फाइनली विजर्ड ने अपने मैजिक को परफॉर्म कर दिया है, अपना मैजिक स्पेल कर दिया है और जो रॉजर स्कंक है उसकी जो ऑफुल स्मेल है वो चली जाती है और रोजेस की स्मेल उसमें से आने लगती है, वो रोजेस की तरह वो स्मेल करने लगता है। तो बच्चों आगे अब स्टोरी में क्या होता है हम जानेंगे जब हम चैप्टर कंटिन्यू करेंगे। See you in the next video. Thank you.